खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन। नमस्कार, स्वागत है आपका Indiatime24news में। मैं आपके साथ साक्षी सिंह। माँ का दूध बच्चे के लिए अमृत समान होता है। बच्चे का पहला आहार ब्रेस्टफीडिंग और स्तनपान से ही होना चाहिए, क्योंकि ये बच्चे और माँ दोनों के सेहत के लिए बेहद फायदेमंद होता है। ये जरूरी है कि हर महिला जो ब्रेस्टफीडिंग करती है उसको इसके बेनिफिट्स और इंपॉर्टेंस के बारे में पता होना चाहिए। आइए देखते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट। एक साल से कम उम्र के शिशु में डायरिया रोग से लड़ने की क्षमता कम होती है। माँ का दूध उन्हें इस रोग से लड़ने की क्षमता देता है। माँ के स्तन से पहली बार निकलने वाला दूध के साथ गाढ़ा पीले रंग का द्रव भी आता है, जिसे कोलोस्ट्रम कहते हैं। इससे शिशु को संक्रमण से बचने और उसकी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने में मदद मिलती है। माँ का दूध शिशु के लिए सुपाच्य होता है। इससे बच्चों पर चर्बी नहीं चढ़ती है। स्तनपान से जीवन के बाद के चरणों में रक्त कैंसर, मधुमेह और उच्च रक्तचाप का खतरा कम हो जाता है। माँ का दूध का बच्चों के दिमाग के विकास में महत्वपूर्ण योगदान होता है। इससे बच्चों की बौद्धिक क्षमता भी बढ़ती है। स्तनपान कराने वाली माँ और उसके शिशु के बीच भावनात्मक रिश्ता बहुत मजबूत होता है। एक महीने से एक साल की उम्र में शिशु में एस I D S का खतरा रहता है। माँ का दूध शिशु को इससे बचाता है। जिन शिशु को टीकाकरण से ठीक पहले अथवा बाद में स्तनपान कराया जाता है, उनमें तकलीफ के कम लक्षण पाए जाते हैं। स्तनपान कराने से माँ को गर्भावस्था के बाद होने वाली शिकायतों से मुक्ति मिल जाती है। इससे तनाव कम होता है। इससे माताओं को ब्रेस्ट कैंसर का खतरा काफी हद तक कम हो जाता है। इसके साथ ही स्तनपान एक प्राकृतिक गर्भ निरोधक है। खून की कमी से होने वाले रोग एनीमिया का खतरा भी कम होता है। माँ और शिशु के बीच भावनात्मक रिश्ता मजबूत होता है, जिससे शिशु अपनी माँ को जल्दी पहचानने लगता है। तो आइए अब देखते हैं कि ब्रेस्टफीडिंग पर डॉक्टर्स की क्या राय है।
बिकॉज अभी ये इस समय ब्रेस्टफीडिंग वीक चल रहा है। ये बेसिकली एक कम्युनिटी को मैसेज है इससे कि हमें कि हमें बच्चे को ब्रेस्टफीडिंग ही कराना है और बच्चे को सारी की सारी ज़रूरतें, जो सबसे अच्छी ज़रूरत है, वो हमको उसके बच्चे को पूरी कर सकते हैं माँ के द्वारा ही। आज की डेट में जो हम सोसाइटी थोड़ी सी चेंज होती जा रही है और वो सोसाइटी में क्या है बेसिकली कि अभी हमारी सिंगल फैमिली है। पहले कंबाइंड फैमिली था तो हमको सपोर्ट मिलता था और हमको सारी प्रॉब्लम्स चीज़ें हम सपोर्ट के साथ में क्लियरिफिकेशन कर पाते थे। लेकिन आज की डेट में वो अवेयरनेस कम होती जा रही है और लोग बाग दूसरी तरफ टॉप फीडिंग की तरफ ज़्यादा भागते जा रहे हैं। तो इस सोसाइटी में हमें अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए बेसिकली माँ को और बच्चों को और फैमिली को और एक एक पर्सन को हमको ये बताना है कि माँ का दूध ही बच्चे के लिए सर्वोत्तम है।
दुर्भाग्य से ब्रेस्टफीडिंग को लेकर ऐसे बहुत से कॉमन मिथ हैं जिन्हें लोगों को अपने दिमाग से दूर करने की जरूरत है। World breastfeeding वीक चल रहा है। इस खास मौके पर आइए जानते हैं कि कौन से ऐसे मिथ हैं जिस बारे में लोगों को पता होना चाहिए। पहला मिथ, महिलाओं को ब्रेस्टफीडिंग करवाते समय दर्द होना सामान्य है, जबकि सच्चाई तो कुछ और ही है। यदि ब्रेस्टफीडिंग तरीके से कराई जाए तो कभी दर्द नहीं होता है, इसलिए अगर दर्द होता है तो आपको ध्यान देने की जरूरत है।
दूसरा मिथ, बच्चे के जन्म के तीन या चार दिन के दौरान अधिक दूध नहीं होता है, बल्कि सच्चाई तो कुछ और ही है। इन दिनों दूध कम जरूर होता है, लेकिन बच्चे के हिसाब से काफी होता है और यदि बच्चा ठीक ढंग से फीड ले रहा हो तो उसके लिए उतना ही दूध काफी होता है। तीसरा मिथ, बच्चे को दोनों स्तनों से बराबर फीड करवाएं। वास्तविकता तो ये है कि ऐसा जरूरी नहीं होता है। बच्चों को दोनों तरफ से समान रूप से फीड करवाया जाए, क्योंकि ये तो बच्चे की फीड करने की मांग और अबाधित पर निर्भर करता है। चौथा मिथ, बच्चे को बोतल से फीड कराना और उसके बाद स्तन से फीड कराना आसान होता है, बल्कि सच्चाई तो कुछ और ही है। इसके विपरीत अगर पहले ब्रेस्ट फीड कराने के बाद बाहर का फीड कराए तो ज्यादा आसान होगा। पांचवा मिथ, पोस्ट सिजेरियन के बाद पहले दो दिन तक मां बच्चे को फीड नहीं करवा सकती हैं। सच्चाई तो ये है कि ऐसे बहुत सी स्थिति होती है जिसमें मां अपने पोस्ट सिजेरियन बच्चे को फीड करवा सकती है और वो भी बिना उठे या इधर-उधर खिसके हुए। छठा मिथ, एक महिला को अपने बच्चे को लेट कर फीड नहीं करवाना चाहिए, बल्कि सच्चाई तो ये है कि लेट कर फीड करवाना सबसे आरामदायक होता है। सातवां मिथ, यदि माँ बीमार है तो वे बच्चे को फीड ना कराएं, क्योंकि उससे बच्चा भी प्रभावित होगा। वास्तविकता तो ये है, यदि माँ बीमार है तो बच्चा उससे पहले ही उजागर हो जाता है कि वे बीमार है और माँ का दूध बच्चे के लिए एंटीबॉडीज होता है जो उसे हर बीमारी से बचाता है। अगर बच्चा बीमार हो जाता है तो उसकी बीमारी इससे कम होती है। अगर बच्चा बीमार हो जाता है तो उसकी बीमारी इससे कम होती है। अगर माँ को बुखार या जुकाम हो जाए तो वो भी बच्चे को फीड करवा सकती है। अब आइए जानते हैं कि माँ का दूध एक शिशु के लिए कितना जरूरी है। माँ का दूध एक संपूर्ण आहार है जिसमें बच्चे की जरूरत के सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में पाए जाते हैं। इन्हें शिशु आसानी से हजम कर लेता है। माँ के दूध में मौजूद प्रोटीन और फैट गाय के दूध की तुलना में भी अधिक आसानी से पच जाता है, जो एक शिशु के लिए बेहद फायदेमंद होता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Indiatime24news। खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।